हेलो दोस्तों, मैं हूं Wasim Akram और आप देख रहे हैं Digital A2Z Channel. आज हम लोग बात करेंगे अध्याय टू के बारे में, ठीक है, जो जिसको हम बहुपद कहते हैं। यहाँ लिखा गया है अध्याय टू, यानी दूसरा अध्याय हम लोग पढ़ रहे हैं, टेंथ क्लास के Math जो पढ़ रहे थे सीरीज वाइज, यानी वन बाय वन करके, तो आज हम लोग दूसरा अध्याय पढ़ रहे हैं। यहाँ लिखा गया है मार्क, ठीक है। मार्क जो होगा इसमें आपका बहुपद से रिलेटेड करके आपका, यानी टू अध्याय टू से ही नहीं, सिर्फ अध्याय टू और अध्याय थ्री है, दोनों को रिलेटेड करके हम बता रहे हैं यहाँ पे, क्योंकि बहुपद पढ़ा रहे हैं इसलिए। तो टू अध्याय टू और अध्याय थ्री दोनों अध्याय को मिला के देखा जाए तो आपका नौ मार्क का एग्जाम में रहेगा, ठीक है। जैक बोर्ड के अनुसार में हम दिखा रहे हैं। तो क्वेश्चन संख्या टू जो रहेगा वो आपका वन मार्क का रहेगा, क्वेश्चन संख्या जो ग्यारह रहेगा वो आपका दो मार्क का रहेगा, और क्वेश्चन संख्या जो सत्रह रहेगा वो तीन मार्क का रहेगा, और क्वेश्चन संख्या जो अठारह रहेगा वो आपका तीन मार्क का होगा, ठीक है। तो यहाँ से आपको यानी एक बेस मिल जाता है कि कैसे आपको पढ़ना है, ठीक है। और फिर हम आपको बता देंगे कि दो नंबर जो क्वेश्चन रहेगा वो कहाँ से रहेगा, और आपका ग्यारह नंबर जो क्वेश्चन रहेगा वो भी बता देंगे, सत्रह नंबर, यानी टोटल आपको सिलेबस हम पूरा कवर कर देंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग आज वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ लिखा गया है बहुपद, ठीक है। बहुपद को हम लोग अंग्रेजी में बोलते हैं Polynomial. तो बहुपद को हम लोग सबसे पहले तोड़ लेते हैं, ठीक है। तो बहु हो गया, बहु जो पद, ठीक। तो बहु मतलब जिसको हम बोलते हैं अनेक, यानी मैनी, जिसको बहुत बोलते हैं अधिक, एक से अधिक उसको हम बहुत बोलते हैं। और पद, पद मतलब क्या, तो पद को आपको समझाने के हिसाब से हम इस, इस तरीका से बात कर सकते हैं कि ए टू दी पावर यानी x into a x into to the power n, ठीक है। और इस चीज़ को हम बोलेंगे आधार, इसको आधार बोलते हैं, आधार। और इसको आपको गुणांक बोलते हैं, क्या बोलते हैं, गुणांक, गुणांक। और इसको हम बोलते हैं घात। इसको अंग्रेजी में हम बोलते हैं बेस, और इसको अंग्रेजी में हम बोलते हैं कॉफिशिएंट, ठीक है। और इसको हम अंग्रेजी में बोलते हैं पावर। तो इस चीज़ को हम क्या बोलते हैं, पद बोलते हैं। कि कोई अगर कोई x या y रह जाए, यानी चर में रहे, जिसको हम x और y को चर कहते हैं, हम लोग नाइन्थ में पढ़ चुके हैं, एट में पढ़ चुके हैं, और उसके आगे कोई ऐसा रहेगा जो अचर राशि रहेगा, यानी कांस्टेंट रहेगा, और उसके ऊपर कोई पद रहेगा, ठीक है। तो इसको हम पद कहते हैं, यानी कोई पावर रहता है तो उसको हम क्या कहते हैं, पद कहते हैं। जैसे मान लीजिए आपको हम लिख दिए ऐसे, तो ये आपका एक पद हो गया, ठीक है। तो इसी तरीका से हम इसको पद कहेंगे। तो बहुपद मतलब एक से अधिक पद को हम क्या कहेंगे, बहुपद कहेंगे, ठीक। तो अब पद फिर हम कई प्रकार से बात कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए बहुपद तो हम बाद में बात करेंगे, अब सबसे पहले हम इसको बारे में थोड़ा सा डिटेल्स कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए ये x लिखिए, ठीक है, या तो हम संख्या में संख्या के हिसाब से लिखते हैं थ्री एक्स, तो ये अगर आपके पावर अगर वन हो जाता है तो इस तरह के समीकरण को हम बोलते हैं रैखिक समीकरण। क्या बोलते हैं, रैखिक समीकरण।
समीकरण, रैखिक समीकरण। यदि मान लीजिए x to x हो गया, एक्स स्क्वायर हो गया, तो इसको हम बोलते हैं द्विघात समीकरण। क्या बोलते हैं? द्विघात समीकरण। यदि हम मान के चलिए यहाँ लिख देते हैं x to the power three, तो इसको हम बोलेंगे त्रिघात समीकरण। ठीक, तो ये आपका हुआ पावर के हिसाब से। और दूसरी बात हम एक आपको बोल देते हैं बहुपद फिर के लिए डिस्कस करने के लिए, जैसे मान के चलिए थ्री एक्स लिखिए, ठीक है, तो इसको हम एक पद बोलेंगे, यानी कभी भी कोई एक्स के रूप में या वाई के साथ, यानी चर और अचर को गुना के रूप में या चर भी अगर गुना के रूप में रहेंगे, कितने भी पावर हो जाए तो उसको हम एक पद ही बोलेंगे। जैसे मान के चलिए इसके साथ अगर हम टू वाई जोड़ दे तो ये आपका क्या हो गया, बहुपद हो गया, क्योंकि यह प्लस में आ गया है। जब भी आपका कोई पद प्लस में आ जाते हैं या कोई भी आपका चर और अचर राशि या कांस्टेंट राशि जब वो प्लस माइनस के रूप में आ जाते हैं तो उसको पद गना जाता है, तो ये आपका हो गया द्विपद हो गया, ठीक है। फिर आपको हम ऐसे अगर तर्क के खातिर में अगर ऐसे आपको दिखाएं तो ये आपका हो जाएगा द्विपद, क्योंकि यहाँ जो है आपका पावर डिफरेंट है, ये अलग पावर है और इसका अलग पावर है, तो ये आपका क्या हो गया, द्विपद हो गया। फिर हम ऐसे अगर बढ़ते जाएंगे, फिर मान लीजिए ये आपका फिर हो गया त्रिपद, तो इस तरह एक पद, द्विपद, त्रिपद, तो एक से अधिक पद को हम क्या कह सकते हैं, बहुपद कह सकते हैं। तो इस टॉपिक का मकसद है कि बहुपद, ठीक है। और टेन क्लास में जो बात किया गया है, यानी टेन क्लास के जो टॉपिक से रिलेटेड है वो आपका द्विघात समीकरण से बात किया गया है। द्विघात समीकरण होगा और वो बहुपद होगा और उसमें एक ही चर का इस्तेमाल किया गया है, ठीक है। तो हम लोग आएंगे द्विघात समीकरण के ऊपर। आज हम बात कर लेते हैं इसमें द्विघात समीकरण के ऊपर। थोड़ा सा आपको हम इससे पहले वाला चीज़ बता दिए, लेकिन हम बात करने वाले हैं द्विघात समीकरण के ऊपर, ठीक। द्विघात समीकरण, द्विघात समीकरण, ठीक है। द्विघात समीकरण का दो फार्मूला होते हैं। इसका एक फार्मूला होते हैं, या तो इसका डिफिनेशन अगर मानिएगा तो a x square plus b x plus c equal to zero, और साथ ही साथ आपको लिखना पड़ेगा ए काट बी जीरो, क्योंकि ये का मान इस तरह अगर होगा, लेकिन इसको हम द्विघात समीकरण कह सकते हैं, ये का मान लेकिन जीरो नहीं होगा। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पे लिखे three x square plus four x plus आपका सेवन लिख लिए इक्वल टू जीरो लिख दी, तो ये आपका क्या हो गया, द्विघात समीकरण हो गया। यदि हम यहाँ पे जीरो लिख दे, थी जीरो ये स्क्वायर हो जाए, फिर फोर एक्स हो जाए प्लस सेवन हो जाए, इसको हम द्विघात समीकरण नहीं कह सकते, क्योंकि यह पद आपका, ये टर्म आपका क्या हो जाएगा, जीरो से इंटू है तो ये जीरो हो जाएगा। उसके बाद फिर देखा जाएगा कि इसका मैक्सिमम जो पावर होगा एक्स का वन हो जाएगा, तब इसको हम रैखिक समीकरण कह सकते हैं। तो इसीलिए आप याद रख लीजिएगा कि ये का मान कभी भी जीरो नहीं होगा, ठीक है। <clears throat> तो ये आपका हो गया स्टैंडर्ड फार्मूला। और फिर दूसरा हम फार्मूला देखते हैं और एक बात आपको कह देते हैं कि जब भी हम देखेंगे कि किसी भी समीकरण का जितना उसका पावर होगा उसका उतना मान निकलेगा। यानी जैसे हम बात कर रहे थे एक्स स्क्वायर प्लस मान लीजिए थ्री एक्स प्लस ऐसे हो गया सेवन है, तो यहाँ आपको जानना होगा कि एक्स का मैक्सिमम जो पावर है दो है, तो यानी इसका दो गो मान निकलेगा और उन दोनों मान को हम क्या कहते हैं, शून्यांक कहते हैं। क्या कहते हैं, शून्यांक कहते हैं। शून्यांक का मतलब होता है वो इक्वेशन जिस मान से मिलकर बनते हैं उस मान को ही हम शून्यांक कहते हैं। तो जब आप x to the power three पढ़िएगा तो उसमें आपका जानना होगा कि x का मान तीन को निकलेगा। यदि आपका रैखिक समीकरण है तो उसमें x का मान एक ही निकलेगा। तो इसमें हम फिर मान लेंगे यानी दो, यदि आपका मान के चलिए द्विघात समीकरण है दो, अगर उस, उसमें आपका दो मान आते हैं तो यदि दो मान में ग्रीक शब्दों में हम एक मान को अल्फा मानते हैं और दूसरा मान को बीटा मानते हैं, तो इस मानने के बाद इसका अकॉर्डिंग में एक आपका सूत्र बनता है जिसको हम ऐसे लिखते हैं x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta equal to zero. ये आपका एक द्विघात समीकरण का सूत्र बनता है। और इस दोनों सूत्रों से हम आपको कंपेयरिंग करके यानी दोनों सूत्रों को गुना करके और तुलनामूलक करके आपसे हम एक चीज प्रूव करेंगे और जो हम लोग के लिए बेहद जरूरी है और इससे रिलेटेड होकर आपका ग्यारह नंबर वाला क्वेश्चन आएगा। तो सबसे पहले इस दोनों को हम कंपेयरिंग करेंगे, देखेंगे एक्स स्क्वायर, ठीक है, लेकिन यहाँ भी एक्स स्क्वायर है, यहाँ एक्स है, यहाँ भी एक्स है और यहाँ आपका सी के जगह में क्या है, अल्फा इंटू बीटा है। लेकिन यहाँ ए के आगे जो है एक्स स्क्वायर के आगे यहाँ पे ए है, लेकिन यहाँ ए नहीं है, इसीलिए हम यहाँ इसको ए से भागा देने की कोशिश करेंगे, ए को हटाने के लिए। तो a x square plus b x plus c equal to zero, ठीक है। तो इस पूरा टर्म को हम ए से भागा दे देंगे और इधर भी जीरो को हम ए से भागा दे देंगे। दोनों ओर हम एक ही चीज़ भी या कोई भी संख्या से सेम संख्या से हम डिवाइड कर सकते हैं। तो इसको यदि हम तोड़ते हैं तो a x square by a और फिर बी एक्स बाई ए और फिर आपका सी बाई ए और यहाँ पे आपका हो जाएगा जीरो, ठीक। तो यहाँ ए ए कट गया <clears throat> तो यहाँ बचा एक्स स्क्वायर और यहाँ बचा b by a into x plus c by a equal to zero. ये इसको अगर इक्वेशन आप वन मानते हैं और इसको यदि इक्वेशन आप टू मानते हैं तो समीकरण वन को और समीकरण टू को यदि आप भागा देते हैं तो क्या आएगा, यानी x square minus alpha plus beta into x और प्लस अल्फा इंटू बीटा, और इसके नीचे यदि आप दीजिएगा एक्स स्क्वायर हो, हाँ, और प्लस या बीटा बाई ए, इस विधि से आप भाग देंगे या तो ये दोनों समीकरणों को यदि आप तुलना करते हैं तो एक्चुअल में देखा जाए कि एक्स एक्स खत्म हो गया, एक्स, यहाँ भी एक्स है, यहाँ भी एक्स है, तो यहाँ एक्स के पहले क्या है, माइनस अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या बन जाएगा, बी बाई ए बन जाएगा। और फिर क्या बनेगा, अल्फा इंटू बीटा बराबर क्या बनेगा आपका, सी बाई ए बनेगा। ठीक, इस चीज़ को आप याद रख लीजिए। लेकिन आगे चलकर फिर हम इसको माइनस को उधर कर देते हैं, alpha plus beta minus B by A और अल्फा इंटू बीटा बराबर सी बाई ए। ये दोनों सूत्र आपका बहुत काम आएगा क्योंकि इस दोनों सूत्रों से ही आपका आगे Math बनेगा। ठीक है, तो इसमें इसका अर्थ हो गया कि दोनों शून्यांकों का योग, दोनों शून्यांक यानी दो शून्यांक हम माने थे, दोनों शून्यांकों का योग बराबर minus B by A. B क्या है आपका, इससे देख लीजिए बी क्या है, यानी x का गुणांक है। यदि आपको हम बताएं कि b क्या है मेरा, तो b है आपका x का गुणांक, x का गुणांक, x का गुणांक। और इससे पहले हम आपको एक चीज़ ऐसे करके लिख के दिखाए थे और इसको आपको बताए थे पावर, और इसको बताए थे बेस, और इसको बताए थे गुणांक। तो जो भी चीज़ यानी चर के पहले जो होता है उसको हम गुणांक कहते हैं। तो b क्या है आपका, x का गुणांक है, तो ये b x का गुणांक हो गया। ये क्या है आपका, ये हो गया आपका एक्स स्क्वायर का गुणांक, एक्स स्क्वायर का गुणांक। ठीक, और c क्या होगा आपका, अचर राशि होगा यानी कांस्टेंट हो गया। इस चीज़ को याद रख लीजिए और इस दो फार्मूला को आप याद रख लेंगे तो आगे जो भी Math है यानी जो भी हमको शून्यांक निकालने के लिए बताया जाएगा या दो शून्यांकों का योगफल और उसका गुणनफल दे दे तो उससे हमको द्विघात समीकरण निकालने बोलेगा या द्विघात समीकरण बनाने बोले तो हम द्विघात समीकरण इजीली बना सकते हैं। और इस वीडियो अगर आप समझ जाते हैं या इस चीज़ को आप याद रख ले, लेते हैं तो अब हम इसके बाद वाला वीडियो में जैसे भी आपको वीडियो देते जाएंगे यानी नोट बनाते तो वो वीडियो आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो हम इस वीडियो से आपसे इजाज़त चाहते हैं, फिर हम तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और जो लोग वीडियो देखें उन लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।